दोस्तो स्वागत है एक नए वीडियो में इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बैराभी सायरंग रेलवे प्रोजेक्ट के बारे में वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें असम की में सीटी गौहाटी तिरीपुरा के केपिटल सीटी अगरतला एं अरुनाचल प्रदिश की केपिटल सीटी इटानगर पहले से ही रेलवे नेटोरक्स से करेक्टेड है अब नोर्थ इस्टेट के अदर्स केपिटल सीटी को रेलवे से कनेक्ट करने पर जोर दिया जा रहा है जिसमें बैर्यावी सेरंग रेलवे प्रोजेक्ट भी है बैर्यावी असम के हल्यकंदे जिला के पास मिजरम का एकमत्र रेलवे इस्टेशन है जो बहुत पहले से ही यानि 899 से ही मेटर गेज रेलवे से कनेक्टेट था जिसे 2016 में बिरोट गेज में परिवत्तन कर लि जाएगा मिजरम गौर्णमेंट ओफिश्याल्स का कहना है के बैर्यावी सेरंग बिरोट गेज रेलवे लाइन को सेंट्रल गौर्णमेंट ने दो हाजर आठ नुम में एक नेशनल प्रजेक्ट के हिसाब से 2314 से 1934 कड़ो रुपे के लागत के साथ स्विक्रिटी दी थी तो इहां पर 2015 में प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया गया था जिसमें 75% से भी अधिक काम पूरा कर लिया गया है और नवंबर 2030 तक अपनी इस्टिमेटेड बज़ेट से तेगुना ज्यादा 6547 कड़ो रुपे के लागत के साथ प्रोजेक्ट कंप्लेट हो सकता है और आप जान लेते इस प्रोजेक्ट के कुछ खास इमेजिंग फेक्स के बारे में बैर्यावी साइरेंग 52 किलोमेटर नीव रुपे प्रोजेक्ट 55 मेजोर बिरिज़स 87 इसमल बिरिज 32 तरनल्स को शामिल है सुरंगों की कुल लंबाए 12.6 किलोमेटर यानी 52 किलोमेटर रेलवे लाइन में से 12.6 किलोमेटर से होकर गुजरेगी यहाँ पर सबसे लंबी टरनल जो है वो 1.8 किलोमेटर लंबी है यानी लगफ़क 2 किलोमेटर लंबी टरनल है बैर्यावी साइरेंग रेलवे लाइन चार इस्टेशनों को शामिल है बता दे कि इहाँ पर अभी 6-7 महीने के मनसूल का समय है इस सेजन में यहाँ पर काम बहुत धेमी से चलता है लेकिन फिर भी 2030 तक कंपेलेशन का लक्षे रखा गया है दोस्तो वीडियो पसंद आने पर लाइक करें चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे साथ बने रहने के लिए शुक्रिया जै हिंद जै भारत हमारे साथ जै पहां पर रहा है तोस्तो बालस